हे गाइस, आज का टॉपिक है हाइबर लूप कैपसुल और पॉर्ड भी कह सकते हैं। अगर आप भी एक स्पीड फ्रीक हो और तेजी से दूसरे सिटी ट्रावल करने का सपना देखते हो, तो ये विडियो आपके लिए है। हाइबर लूप एक ऐसी टेकनोलोजी है, जो तुम्हें एक नई और एक्साइटिंग ट्रांस्पोर्टेशन एक्सपीरियन्स दी सकती है। तो चलो, पहले ये बताओ, तुमने कभी सुना है हाइबर लूप के बारे में? अगर नहीं सुना है, तो टेंशन मत लो, क्यूंकि आज इस विडियो में मैं तुम्हें सारी जानकारी दूँगा। तक्नीकी दिनों दिन विक्सित हो रही है, और नयन्य आविशकार हो रही है। हाइपर लूप एक ऐसी टेक्नोलोजी है, जिसकी मदद से व्यक्ती और वस्तों को कम समय में सुरक्षित तरीके से एक स्थान से दूसरे स्थान भेजा जा सकता है। So, हाइपर लूप एक हाइप स्पीड ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टम है, जहां पॉड या कैप्सुल मागनेटिक लेविटेशन, एमेल, टेक्नोलोजी और वाक्यूम के साथ काम करता है। इस टेकनोलोजी की मदद से हाइपर लूप पॉड को 1200 किलोमेटर्स पर आकी स्पीड तक ले जाया जा सकता है। मतलब एक सिटी से दूसरे सिटी में पहुचने के लिए सिर्फ 30 मिनिट्स की जूरत होगी। जसे कि मुंबई से नागपूर 4 घंटे का सफर सिर्फ 30 मिनिट में पूरा हो जाई जीए। हलाकि इस पे काम चल रहा है, जल्धी यह सपना सच होने वाला है। तो कैसे यह सब हो सकता है। हाइबर लूप ट्राक के उपर पॉर्ड मागनेटिक लेविटेशन टिकनोलोजी की मदद से चलता है, जिसे ट्राक और पॉर्ड के बीच कोई फिजिकल कॉन्टाक्ट नहीं होता है। इसे पॉर्ड की फ्रिक्शन कम हो जाती है, और तेजी से चलने में आसानी होती है। और फिर Hyperloop track के अंदर vacuum create किया जाता है, जिसे air resistance कम होती है, और port तेजी से चलने के लिए ready हो जाता है. अब आते है Hyperloop के fade-in की तरफ. Hyperloop के fade बहुत सारे है. जैसे की travel time कम हो जाता है, pollution कम होती है, और space की भी कम जुरूरत होती है. और भी बहुत सारे benefits है, लेकिन इसकी शुरुआत करने के लिए बहुत सारे resources और पैसा की जुरूरत है. लेकिन ये सब चिजों से परेशान मत हो. आज के time में Hyperloop के prototype भी बना दिये गए है, और testing भी हो रही है. और साथ ही, बहुत सारे देश भी Hyperloop को implement करने के लिए efforts कर रही हैं, जैसे की India, USA, Dubai और और भी बहुत सारे देश. तो guys, Hyperloop के बारे में सारी जानकारी तो हो गई. लेकिन अभी भी ये technology के लिए काफी challenges है, जैसे की बहुत तेजी से चलने के लिए track और pod का design perfect होना चाहिए. लेकिन, हम सब मिलके इन challenges को overcome कर सकते हैं, और Hyperloop को एक reality बना सकते हैं. इस technology से जुड़े रहने के लिए हमारे चानल को subscribe करो और latest updates के लिए notification bell को भी दबाना मत भूलना. और हाँ, अपने views और opinions comments section में ज़रूर share करना. Thanks for watching.